नमस्कार, मैं Abhimanyu Bhardwaj आपका स्वागत करता हूं ट्रिपल सी गाइड पर। इस चैनल पर मैं तैयारी करवाने वाला हूं ट्रिपल सी की, तो जुड़े रहिएगा इस चैनल पे। आज हम सीखने वाले हैं कंप्यूटर की विशेषताओं के बारे में। देखिए, पिछले वीडियो में हमने जाना था कि कंप्यूटर होता क्या है। इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कंप्यूटर की विशेषताओं के बारे में, और ये खास करके परीक्षाओं में आता है। आपसे हमेशा पूछा जाएगा भाई कंप्यूटर को हम इस्तेमाल क्यों करते हैं, क्यों हमारा जो पहली पसंद है वो कंप्यूटर है। तो आपने कंप्यूटर को बहुत जगह देखा होगा, स्कूल में, कॉलेज में, आप हॉस्पिटल में जाते होंगे वहाँ भी कंप्यूटर होगा, आप ऑफिस में कहीं जॉब करने जा रहे हैं वहाँ भी आपसे कंप्यूटर मांगा जाता है। वो वजह क्या है, क्यों सभी जगह कंप्यूटर मांगा जाता है? तो सबसे पहली वजह जो है कंप्यूटर को पसंद करने की, वो है कंप्यूटर की गति। तो इसको समझने के लिए आपको सबसे पहले समझना होगा कि कंप्यूटर किस तरह से काम करता है। देखिए, कंप्यूटर के अंदर कीबोर्ड के माध्यम से और माउस के माध्यम से या और भी अन्य माध्यमों से डेटा का इनपुट कराया जाता है। उसके बाद कंप्यूटर इस डेटा को लेता है अपने अंदर और सीपीयू कंप्यूटर के अंदर लगा रहता है, वो उस डेटा की कैलकुलेशन करता है। यानी इस प्रक्रिया को कहते हैं हम प्रोसेसिंग करना। सीपीयू पता लगाता है कि भाई डेटा किस तरह का आया है। कंप्यूटर के अंदर जो सॉफ्टवेयर होते हैं वो उसका आकलन करते हैं, एनालिसिस करते हैं, उसके बाद प्रोसेसिंग करते हैं। प्रोसेसिंग के बाद में आपको आउटपुट दिया जाता है। लेकिन ये सारा काम इतनी जल्दी होता है कि अगर मैं कहूँ कि आपसे आपको पाँच और पाँच जोड़ने तो शायद आप बहुत आसानी के साथ में जोड़ लेंगे, लेकिन अगर एक मैं लिस्ट आपको दे दूं जिसमें एक हज़ार से ज़्यादा संख्याएं हों और वो आपको जोड़नी हो तो बहुत टाइम लगेगा। लेकिन कंप्यूटर को ये सब करने में बहुत ही कम समय लगता है। ये बहुत हज़ारों लाखों की जो कैलकुलेशन है वो मिनटों में कर देता है। आपने देखा होगा जब आप एक्सेल में कोई शीट बनाते हैं, बहुत लंबी चौड़ी शीट होती है, और जब कैलकुलेशन करते हैं और ऑटो सम लगाते हैं तो एक सेकंड के अंदर चाहे कितनी भी बड़ी संख्या हो उसकी कैलकुलेशन होके आपके सामने आ जाती है। और ये मानव के बस की बात नहीं है, हमारे और आपके बस की बात नहीं है। हम और आप तो कैलकुलेटर से भी बहुत ज़्यादा टाइम लगाएंगे, लेकिन कंप्यूटर के अंदर एक बार आप डेटा फीड कर दो और झटपट झटपट उसकी कैलकुलेशन आपके पास में आ जाएगी। तो जो स्पीड है वो सबसे बड़ी वजह है कंप्यूटर को इस्तेमाल करने की। तेज़ी के साथ में काम करता है, बहुत सारी कैलकुलेशन बहुत आसानी के साथ में कर देता है। और इसके बाद जो दूसरा बड़ा कारण आता है वो है सटीकता, यानी एक्यूरेसी। कोई भी काम आप कंप्यूटर से करा लो, बहुत सटीक तरीके से करके देगा। ऐसा नहीं है कि अभी आपने कोई कैलकुलेशन कंप्यूटर से कराई है तो वो उसने अलग तरह की करके दी है, कल आप करेंगे तो वो कुछ और आपको रिजल्ट ला के दे देगा, परसों करेंगे तो कुछ और रिजल्ट आपको मिल जाएगा। बिल्कुल सटीक ढंग से काम करने के लिए कंप्यूटर डिज़ाइन किया जाता है। ये करता कैसे है, यहाँ पे आप देख रहे हैं कि हमारे पास ये प्रोग्रामर्स हैं और ये कंप्यूटर के लिए प्रोग्राम तैयार करते हैं। जैसे आपने देखा होगा आपके कंप्यूटर का operating system, M S Excel, M S Word, M S PowerPoint, ये सारे जो सॉफ्टवेयर हैं ये एक प्रोग्रामर तैयार करते हैं और कंप्यूटर उन प्रोग्राम्स को फॉलो करते हुए काम करना है।
अगर मैं आपसे कहूँ या अगर कोई मनुष्य हो और उससे कोई काम करने की कहा जाए तो वो अपना दिमाग से सोच के काम करेगा कि भाई अब ये परिस्थिति है और इसके हिसाब से मैं निर्णय लेता हूँ कि भाई मुझे करना है या नहीं करना है। लेकिन कंप्यूटर को आपने सिर्फ एक बार कमांड दे दी, अब कैसा भी मौसम हो, कैसी भी परिस्थिति हो, वो काम वो करके छोड़ेगा और जिस तरह से उसको प्रोग्राम किया गया है उस तरह से करेगा। अगर एक्सेल और या और किसी सॉफ्टवेयर की मैं बात करूं तो ये अपने मन से काम नहीं करते हैं, इनको जिस, जिसके लिए डिज़ाइन किया जाता है ये उसके लिए ही काम करते हैं, उसी तरह से काम करते हैं जिस तरह से डिज़ाइन किया जाता है। ऐसा नहीं होता कि एम एस एक्सेल में आप म्यूज़िक सुन सकते हैं, वो अपने मन से म्यूज़िक बजे गाने लग जाएगा, एम एस वर्ड कुछ और करने लग जाएगा, विंडोज़ आपकी कुछ और करने लग जाएगी। भाई जिस चीज़ के लिए डिज़ाइन किया गया है उस काम को बिल्कुल सटीक ढंग से वो करने के लिए डिज़ाइन होते हैं, उसके अलावा इधर उधर कहीं नहीं काम करेंगे। तो ये एक सबसे बड़ी वजह है सटीकता यानी एक्यूरेसी, बिल्कुल ठीक ढंग से काम करते हैं। तीसरा जो इसका सबसे बड़ा कारण है वो है ऑटोमेशन। आपने एक बार कंप्यूटर को कमांड दे दी प्रिंटर से कि भाई मुझे 100 प्रिंट निकाल के दे दो, ठीक है। अब ये जब तक 100 प्रिंट नहीं निकाल देगा तब तक ये रुकेगा नहीं। 2-3 बजे हो सकती हैं रुकने की, या तो लाइट चली जाए या आपके प्रिंटर में पेपर ख़त्म हो जाए या फिर उसकी इंक ख़त्म हो जाए, उस कंडीशन में रुकेगा। लेकिन अगर सब चीज़ ठीक है तो ये आपको 100 प्रिंट देने के बाद ही रुकेगा। ऑटोमेशन तरीके से काम करता रहेगा, आपको खड़े रहने की ज़रूरत नहीं है। इसी तरह से बहुत सारे और काम होते हैं जहाँ पे अगर आप कंप्यूटर के ऑटोमेटिक सिस्टम्स का इस्तेमाल करते हैं तो ये चलता रहेगा, चलता रहेगा, उस काम को ख़त्म करने के बाद ही सांस लेगा, अब रुकेगा, भाई मैंने अब काम कर लिया है और जो है अब मैं शांत हो जाता हूँ। उसके बाद में अगर आपने फिर से कोई कमांड दे दी तो उस कमांड को फॉलो करेगा और जब तक वो कमांड पूरी नहीं हो जाएगी तब तक ये रोकने का नाम नहीं लेगा। आपने रोबोट मूवी देखी होगी, उसमें एक कमांड दे दी कि भाई इनको मारते हुए लेके आओ, तो जब तक वो टास्क पूरा नहीं कर लेता है तब तक रोबोट नहीं रुकता है। और बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं जिनकी वजह से ये कमांड पूरी ना हो, लेकिन कंप्यूटर जब तक आ, सारी चीज़ें ठीक हैं और तब तक तो वो रुकने वाला है नहीं। तो ऑटोमेशन यानी स्वचालित ढंग से काम करने का जो इसका सबसे बड़ा जो तरीका है उसके लिए कंप्यूटर को इस्तेमाल किया जाता है। इसकी जो अगला कारण आता है वो है इसकी भंडारण क्षमता यानी स्टोरेज कैपेसिटी। देखो कंप्यूटर और हमारे अंदर ये फ़र्क होता है कि हम अपने दिमाग में सारी चीज़ों को सुरक्षित रखते हैं या तो कहीं कॉपी पे लिख के रखते हैं, लेकिन कंप्यूटर क्या करता है, कंप्यूटर के अंदर मेमोरी होती है, परमानेंट स्टोरेज होता है। तो जैसा आपका काम है उस तरीके से आप अपने कंप्यूटर में स्टोरेज रख लेते हो। मानो कोई वीडियो एडिटिंग का काम करता है तो उसको बहुत ज़्यादा जगह वाली हार्ड डिस्क की ज़रूरत होती है, बहुत ज़्यादा बड़ी हार्ड डिस्क की ज़रूरत होती है, तो उसके हिसाब से वो हार्ड डिस्क कंप्यूटर के अंदर लगा लेता है। तो ये स्टोरेज भी दो तरह का होता है कंप्यूटर के पास में, एक होता है एक्सटर्नल और एक होता है इंटरनल। अब इंटरनल स्टोरेज में आप हार्ड डिस्क को अच्छी तरीके से जानते ही हैं, एक्सटर्नल स्टोरेज में आप सीडी ड्राइव या डीवीडी ड्राइव को जानते हैं, सीडी रोम या डीवीडी रोम को जानते हैं, और सबसे पॉपुलर जो आज के टाइम में है वो है पेन ड्राइव। तो पेन ड्राइव और डीवीडी डिस्क या सीडी डिस्क की सहायता से आप कोई भी डेटा उसके अंदर स्टोर कर लेते हैं और कहीं भी उसको आसानी से ले जा सकते हैं। कंप्यूटर अपने अंदर जो डेटा स्टोर रखता है वो ज़्यादातर हार्ड डिस्क के अंदर रखता है। आजकल एसएसडी भी आ गया है, लेकिन ये एक पारंपरिक रूप है जहाँ पे कंप्यूटर अपने अंदर डेटा को स्टोर कर सकता है और आप जब भी चाहें उस डेटा को प्राप्त कर सकते हैं। ये ख़राब नहीं होता, नष्ट नहीं होता। अगर आपने एक अच्छी हार्ड डिस्क ली है तो सालों साल, मतलब कितने आज आपने डेटा स्टोर किया, आप 10 साल बाद जाके भी अगर उसको निकालना चाहेंगे तो बड़े आसानी के साथ में आपको मिल जाएगा। तो ये इसका सबसे बड़ा एक फ़ायदा है कंप्यूटर का कि आप आज आपने किसी फाइल पे काम किया, सेव करके रख लो, कल फिर दोबारा से ओपन करो और फिर उस पर काम करना शुरू कर दो। पुराने ज़माने में नहीं होता था, टाइप मशीन होती थी, आपने एक लेटर टाइप किया, बॉस ने कुछ एडिटिंग करने के लिए दे दिया, फिर दोबारा से उसको टाइप करके लेके आपको आना पड़ेगा। छोटी मोटी मिस्टेक होती है तो आदमी वाइटनर लगा के काम चला लेता है, लेकिन अगर पूरा पैराग्राफ बदलना पड़े तो क्या करेगा, नहीं कर पाएगा, वो दोबारा से टाइप करना पड़ेगा। लेकिन कंप्यूटर में ये सुविधा मिलती है, आपने एम एस वर्ड में, एक्सेल में कोई काम किया, उसको सेव कर लिया, कल फिर ज़रूरत हुई, आपने कुछ आपको करेक्शन करने, आपने करेक्शन किया, फिर दोबारा से आपने उसको प्राप्त कर लिया। तो वो किसकी वजह से, स्टोरेज की वजह से। अगर स्टोरेज ना होगा तो आप कैसे उसमें काम कर पाएंगे। सो ये सबसे बड़ा रीज़न है स्टोरेज का। इसके बाद में जो अगली विशेषता आती है वो आती है कि फाइल को बहुत तेजी के साथ में एक्सेस कर सकते हो, सूचना को बहुत तीव्र गति से प्राप्त कर सकते हो जो कंप्यूटर के अंदर सेव की है। भाई आपकी अलमारी, आप घर में अगर कुछ चीज़ें रखो, अलमारी में आपने बहुत सारे कपड़े या बहुत सारी बहुत बड़ी लाइब्रेरी है आपके पास में, और अगर आपको वो जिम्मेदारी दे दी जाए कि फलाने नंबर की फलानी किताब निकाल के दे दो, अगर आपने मैनेज नहीं कर रखी तब भी आपको बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। कंप्यूटर के अंदर में लाखों फाइल्स होती हैं, बस आपको सिंपल क्या करना है, आपको सर्च करना है और कुछ ही सेकंड्स के अंदर, या तो फाइल के अंदर भी वो क्या करेगा, फोल्डर का नाम, फोल्डर तो आपने देखा होगा इस तरह का होता है, तो फोल्डर के नाम से और फाइल के नाम से तो कंप्यूटर सर्च कर लेता ही है। और ये सर्च और ज़्यादा रिफाइन हो गई। अगर आपने एम एस वर्ड की कोई फाइल बनाई है, फाइल के अंदर क्या लिखा हुआ है वहां तक कंप्यूटर सर्च कर लेता है। मैं अपने mybigguide के मैंने चैनल पे एक वीडियो बनाया था कि अगर आप फाइल के अंदर कुछ लिखा है और उसको भी सर्च अगर करना चाहते हैं तो वहाँ से भी कंप्यूटर सर्च कर लेता है। आजकल तो ओसीआर टेक्नोलॉजी आ गई है। मैं जो बोल रहा हूँ तो यूट्यूब पे जो वीडियो जा रहा है वो ये समझ रहा है कि मैं क्या बोल रहा हूँ, उसको भी टेक्स्ट में कन्वर्ट करता जाता होगा और उसके बाद भी वो उस चीज़ को भी समझता है। तो आजकल तो बहुत तकनीक आगे बढ़ गई है, लेकिन कंप्यूटर की जो ये चीज़ है ये भी बहुत यूज़फुल है। फाइल का नाम से भी आप सर्च करा सकते हैं, फाइल के अंदर जो कंटेंट लिखा है उससे भी आप सर्च करा सकते हैं और बहुत तेज़ी के साथ में आप डेटा को प्राप्त कर सकते हैं जो आपने सेव किया है। तो ये जो कंप्यूटर का विशेषता है ये भी बहुत अच्छी है और इसलिए भी लोग कंप्यूटर को पसंद करते हैं। चलिए बढ़ते हैं अगली विशेषता की तरफ, और ये है जल्दी निर्णय लेने की क्षमता। कंप्यूटर के अंदर जो प्रोग्राम्स डाले जाते हैं वो एक एल्गोरिदम पे बेस होते हैं, यानी भाई ये करना है और ये नहीं करना है, और अगर ये परिस्थिति आ गई है तो आपको यहाँ इस तरफ जाना है, और ये जो सारे डिसीजन हैं कंप्यूटर कुछ सेकंड्स के अंदर ही ले लेता है और इनपुट के बाद में, प्रोसेसिंग के बाद में आपको आउटपुट बहुत जल्दी से देता है। इस उदाहरण को समझने के लिए हम एक केबीसी का एक क्वेश्चन, जो केबीसी का जो प्रोग्राम है उसको समझते हैं कि वहाँ पे भी जो क्वेश्चन दिए जाते हैं वो कंप्यूटर के द्वारा दिए जाते हैं।
जो क्वेश्चन चेक किए जाते हैं वो भी कंप्यूटर के द्वारा किए जाते हैं। तो कैसे काम करता है, मान लीजिए कंप्यूटर में हमने ये डेटा फीड कर रखा है कि भाई अगर कोई प्रश्न का उत्तर देता है या तो ए देगा या तो बी देगा, ठीक है। तो अगर वो ए आंसर करता है और ए सही है, पहले से हम कंप्यूटर में ये डाल के रखते हैं, कंप्यूटर को बता देते हैं कि भाई कौन सा आंसर सही है और कौन सा गलत है। तो अगर ऑटोमेटिक कोई ए को सेलेक्ट करेगा तो कंप्यूटर उसको चेक करेगा, अगर उत्तर उसने ए दिया है तो उसको वो दूसरे प्रश्न पे ले जाएगा। अगर वो उत्तर बी देता है, अब चूंकि बी गलत है तो कंप्यूटर उसको तुरंत इंडिकेट कर देगा कि भाई आपने उत्तर गलत दिया है, और ये सब कुछ सेकंड्स के अंदर ही हो जाएगा। इसी तरीके से प्रश्न नंबर दो भी के भी आपको दो क्वेश्चन जो उत्तर हैं वो यहाँ पे मिलते हैं। इस बार ए जो है गलत है और बी सही है, और अगर बी किसी ने सही उत्तर दिया है तो क्या करेगा कंप्यूटर, आपको तीसरे प्रश्न पे ले जाएगा और यहाँ पे फिर से वो ये चेक करेगा कि अगले प्रश्न का आपने क्या उत्तर दिया है, और गलत होने पर हर बार आपको यहाँ पे वो गलत का इंडिकेशन दे देगा। तो ये एक एल्गोरिदम है जिसके आधार पर कंप्यूटर काम करता है। ये सारी चीज़ें पहले से अगर आप कंप्यूटर में डाल देंगे तो एक आप बिल्कुल भी किसी को बैठने की ज़रूरत नहीं है सामने। अगर कोई व्यक्ति इस तरह का कोई गेम खेलता है, कोई क्विज तैयार करता है, तो कंप्यूटर ऑटोमेटिक उसको उत्तर देता जाता है। तो इसका मतलब कंप्यूटर इतनी तेज़ी के साथ में डिसीजन ले लेता है बहुत सारी चीज़ों के लिए, जिसके लिए शायद आपको बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। लेकिन सबसे बड़ी चीज़ यही है कि वो सोचता नहीं है, उसके अंदर जो प्रोग्राम फीड किए जाते हैं, जो निर्देश दिए जाते हैं, जो कमांड दी जाती हैं, उसी के आधार पर वो सारे डिसीजन ले लेता है। तो बहुत तेज़ी के साथ में लेता है, इसलिए कंप्यूटर को इस्तेमाल किया जाता है। चलिए बढ़ते हैं अपने अगली विशेषता की तरफ, और ये है पुनरावृत्ति। यानी आप कंप्यूटर के जो काम करने का जो सिस्टम है उसको कितनी भी बार रिपीट कर सकते हो। भाई मुझे आप एक तरह का काम दे दो, आज भी मुझे वही करना है, कल भी मुझे वही करना है, परसों भी, तो मैं क्या हो जाऊँगा, बोर हो जाऊँगा यार। मतलब क्या एक जैसा काम अगर आप मुझे रोज़ करने को दे देंगे, या आप में से भी बहुत सारे लोग होंगे जो एक जैसा काम करते करते बोर हो जाते होंगे, थक जाते होंगे। लेकिन कंप्यूटर कभी थकता नहीं है। एक ही जैसे काम को आप कितनी भी बार करा लो, हज़ारों बार करा लो, दो हज़ार बार करा लो, पचास हज़ार बार करा लो, बनाई इसीलिए वो हमेशा काम को कितनी भी बार और बिल्कुल सटीक एक जैसा वो करता रहता है। तो यहाँ पे सबसे बड़ी चीज़ क्या आती है कि कंप्यूटर से आप कोई भी काम लगातार कितनी भी बार आप करा सकते हैं, कंप्यूटर पहली चीज़ तो कभी थकता नहीं है, उस काम को कितनी भी बार करता है, बिल्कुल ऐसे जैसे वो पहली बार कर रहा हो, स्फूर्ति के साथ में, उतनी ही गति के साथ में, उसी तरह से जैसे उसने पहली बार किया था। दूसरी चीज़ आती है कि अगर आप कोई काम कर रहे हो कंप्यूटर के अंदर तो वहाँ पे आप सिक्योरिटी या पासवर्ड भी लगा सकते हो, जिससे जो आपका काम है वो गोपनीय रहेगा। ये गोपनीयता भी बनाने के लिए जाना जाता है।
देखिए, चाहे आपका मोबाइल फ़ोन हो, चाहे कंप्यूटर हो, चाहे आपकी कोई फ़ाइल हो, आजकल आप हर चीज़ के ऊपर पासवर्ड लगा सकते हैं। पासवर्ड से क्या होता है, आपकी फ़ाइल सुरक्षित हो जाती है और आपके अलावा कोई भी उसको एक्सेस नहीं कर पाता है। तो ये चीज़ कंप्यूटर की वजह से हुई। बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स हैं ऐसे जो आपकी किसी भी फाइल पर, फोल्डर पर पासवर्ड लगा सकते हैं और आप उससे उस फाइल की गोपनीयता को बना सकते हैं, उसको सीक्रेट कर सकते हैं कि भाई मेरे अलावा कोई और इस फाइल को न देख पाए। तो एक बहुत, बहुत अच्छी चीज़ हो गई। कंप्यूटर में आप कितना भी आप डेटा स्टोर कर लीजिए, उसको पासवर्ड लगा दीजिए, अब आप उसको आपके अलावा कोई नहीं देख पाएगा। इसके अलावा एक विशेषता और है कि आप एक काम को एक बार कराइए, दो बार कराइए, चार बार कराइए, बिल्कुल आपको सटीक रिजल्ट मिलेगा। कार्य की एक रूपता आपको मिलेगी। ऐसा नहीं है कि आज मैंने काम किया है तो उसका रिजल्ट मुझे आउटपुट कुछ और मिला है, वही डेटा मैंने दिया कल तो उसका आउटपुट मुझे कुछ और मिला है, और अगर मैं परसों उसी डेटा को इनपुट कराता हूँ कंप्यूटर में तो उसका आउटपुट मुझे कुछ और मिला है। या कि कंप्यूटर ए मतलब मेरा जो लैपटॉप है, मैं उसमें अगर कुछ काम कर रहा हूँ तो आउटपुट कुछ और मिल रहा है, अगर मैं उसको अपने डेस्कटॉप कंप्यूटर पे करता हूँ तो उसका आउटपुट मुझे कुछ और मिलता है। तो ऐसा नहीं है, आप कहीं भी काम करेंगे, किसी भी समय करेंगे और कितनी भी बार करेंगे, आपको जो रिजल्ट है वो सेम ही मिलने वाला है कंप्यूटर के साथ में, अगर आप उसी डेटा के साथ काम करते हैं। तो इस वीडियो में हमने जाना कंप्यूटर की विशेषताओं के बारे में। आशा करता हूं कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बताइएगा कि कौन सी विशेषता आपको अच्छी लगती है कंप्यूटर की। जय हिंद, वंदे मातरम।